नमस्कार। Welcome you all once again to this lecture series. जैसा कि आप सभी को पता है, हमने बीएससी पार्ट सेकंड के लिए फिनॉल शुरू किया हुआ है। उसमें हमने रिएक्शंस ऑफ फिनॉल, हमारे रिएक्शंस ऑफ फिनॉल चल रहे थे, ठीक है, जिसमें हम कई तरह के रिएक्शंस देख चुके हैं। हम अभी तक फिनॉल के कौन-कौन से रिएक्शंस देख चुके हैं, हम वो रिएक्शंस देख चुके हैं जो OH ग्रुप की वजह से होते हैं, हाइड्रोक्सिल ग्रुप की वजह से। हम वो रिएक्शंस भी देख चुके हैं जो बेंजीन रिंग की वजह से होते हैं, ठीक है। तो हम बेंजीन रिंग की वजह से कौन से रिएक्शंस होते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं। ऑलमोस्ट सभी प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं हमने देख ली हैं, एक और बची हुई है जो कि एक नेम रिएक्शन है, वो भी देख लेते हैं, जो है फ्रीज पुनर्विन्यास, इसको बोलते हैं हम फ्राइज री अरेंजमेंट, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, फ्राइज री अरेंजमेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और लास्ट इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया है जो हम फिनॉल के द्वारा पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि इसमें तो यहाँ पर क्या होता है कि जब हम फिनॉल को, ये रिएक्शन जो है फिनॉल की एसिटिल क्लोराइड के साथ अभिक्रिया द्वारा, एसिटिल क्लोराइड के साथ अभिक्रिया द्वारा, अभिक्रिया द्वारा प्राप्त ओ एस्टर या ओ एसिटिलीकरण उत्पाद, ठीक है, उत्पाद किसके साथ, निर्जल AlCl3 व नाइट्रो बेंजीन की उपस्थिति में, की उपस्थिति में पुनर्व्यवस्थित होकर, पुनर्व्यवस्थित होकर, पुनर्व्यवस्थित होकर क्या बनाता है, पुनर्व्यवस्थित होकर सी एसिटिलीकरण, सी एसिटिलीकरण उत्पाद बनाता है, ठीक है, जिसमें, जिससे ऑर्थो व पैरा उत्पाद प्राप्त होते हैं। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब है कि जब हम फिनॉल की रिएक्शंस किसके साथ कराते हैं? एसिटल क्लोराइड के साथ कराते हैं, जिसे हम एसिड क्लोराइड भी कहते हैं। जब हम उसके साथ रिएक्शन कराते हैं फिनॉल की, तो होता क्या है कि सबसे पहले ऑक्सीजन, जो हमने शुरुआत में अगर आपको याद हो तो हमने पढ़ी थी ना एसिटिलीकरण अभिक्रिया, जिसमें ऑक्सीजन पर एसाइल ग्रुप जुड़ जाता है, है ना, एसिटिलीकरण हो जाता है। तो वही होता है, सबसे पहले ऑक्सीजन पर एसाइल ग्रुप जुड़ता है, लेकिन जैसे ही हम इसको आगे अभिकृत कराते हैं किसके साथ, A L C L three के साथ नाइट्रोबेंजीन की उपस्थिति में, तो क्या होता है, यहाँ पर फिर से रीअरेंजमेंट होता है। जो ऑक्सीजन से एसाइल ग्रुप जुड़ा था, अब वो वहाँ से हटकर कहाँ आ जाता है, फिनोलिक जो रिंग थी, जो रिंग थी बेंजीन रिंग, उस पर आकर जुड़ जाता है। कौन सी स्थिति पर, या तो ऑर्थो स्थिति पर जुड़ेगा या पैरा स्थिति पर जुड़ेगा। अब कौन सा प्रोडक्ट हमें कब प्राप्त होगा, ऑर्थो प्राप्त होगा या पैरा प्राप्त होगा, ये डिपेंड करता है टेम्परेचर की कंडीशन पर। टेम्परेचर की कंडीशन मतलब हमने कैसा टेम्परेचर लिया है, लो टेम्परेचर लिया है, हाई टेम्परेचर लिया है, उसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट जो है वो चेंज हो जाता है। या तो पैरा मेजर बनेगा या ऑर्थो मेजर बनेगा, अकॉर्डिंग टू टेम्परेचर। ये टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं, ये जो रीअरेंजमेंट होता है कि ओ एसिलेटेड प्रोडक्ट से बेंजीन रिंग पर एसाइल ग्रुप आ जाता है, इसी को बोलते हैं फ्राइज रीअरेंजमेंट। क्या बोलते हैं इसे? फ्राइज रीअरेंजमेंट। तो बेसिकली यहाँ पर रिएक्शन क्या होगी, यहाँ पर रिएक्शन हम कह सकते हैं कि ये रिएक्शन होगी, फिर हम मैकेनिज्म देखेंगे इसका कि यहाँ पर है हमारे पास फिनॉल, ठीक है। जब हम इसको acetyl chloride C S three C O C L के साथ रिएक्ट कराते हैं तो होता क्या है, यहाँ से एसिटिल क्लोराइड के साथ रिएक्ट कराते हैं यहाँ से, तो यहाँ पर ये जो ऑक्सीजन है यहाँ पर ये ग्रुप आकर जुड़ जाता है, ठीक है। ये ग्रुप कहाँ जुड़ जाता है, ऑक्सीजन पर आकर जुड़ जाता है। तो इसको बोलते हैं हम ओ एल्किली सॉरी एसिटिलीकरण। क्या बोलते हैं इसे? ओ एसिटिलीकरण बोलते हैं। तो क्या होगा यहाँ पर, ओ है, ये बन जाएगा सी ओ सी एस थ्री, ये बन जाएगा। कैसा प्रोडक्ट है ये? ओ एसिटिलीकरण। ये एस्टर है, क्या है ये? एक एस्टर है, लेकिन कैसा? ऑक्सीजन पर जुड़ा हुआ है ना, तो ये एस्टर बनाता है। क्या बनाता है? एस्टर। इसको बोलते हैं हम फिनाइल एसीटेट। क्या नाम है इसका? इस एस्टर का नाम क्या है? इसका नाम है फिनाइल एसीटेट। लेकिन जब हम आगे इसको A L C L three, वो भी कैसा? एनहाइड्रस, निर्जल A L C L three और नाइट्रोबेंजीन की उपस्थिति में आगे रिएक्ट कराते हैं तो क्या होता है यहाँ पर, ये अभी ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है और ये चेंज होकर कहाँ आ जाएगा? बेंजीन रिंग पर आ जाएगा। और बेंजीन रिंग पर कौन कौन सी पोजीशन पर आएगा? हम इतने सारे रिएक्शन पढ़ लिया, या तो ऑर्थो बनेगा या तो फिर पैरा बनेगा। इतने सारे रिएक्शन पढ़ लिए हमने। तो यहाँ पर तो OH हो सकता है इस स्थिति पर आ जाए, या तो फिर हो सकता है के पैरा स्थिति पर आ जाए, ये बन जाए। तो ये क्या हो जाएगा, इसको बोलेंगे ऑर्थो हाइड्रोक्सी एसीटोफिनॉन बनता है। या फिर यहाँ पर क्या बनेगा, पैरा हाइड्रोक्सी एसीटोफिनॉन, ठीक है। दोनों प्रोडक्ट एक साथ नहीं बनते, बनेगा आइदर ऑर्थो बनेगा और पैरा बनेगा, लेकिन दोनों प्रोडक्ट एक साथ नहीं बनेंगे। ये डिपेंड करता है हमारे टेम्परेचर पर। एक साथ भी बन सकते हैं, दो तीनों कंडीशन हो सकते हैं, या तो पैरा भी बन सकता है, ऑर्थो भी बन सकता है, और दोनों एक साथ भी बन सकते हैं, लेकिन ये कंडीशन क्या होंगी। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि उच्च ताप पर, कितने पर, उच्च ताप पर क्या बनता है, उच्च ताप पर पैरा प्रोडक्ट बनता है, सॉरी उच्च ताप पर ऑर्थो प्रोडक्ट मुख्य उत्पाद होता है। उच्च ताप पर कौन होता है, उच्च ताप, जैसे कि हम 160 डिग्री फॉर एग्जांपल कितना ले लें, 160 डिग्री सेंटीग्रेड पर कौन सा ऑर्थो समावयवी मुख्य उत्पाद होता है, ठीक है। हाई टेम्परेचर पर कौन बनेगा, ऑर्थो, और अगर लो टेम्परेचर है, निम्न ताप पर, यानी कि लगभग 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर कौन सा बनेगा, पैरा समावयवी मुख्य उत्पाद होता है, ठीक है। ये डिपेंड करेगा टेम्परेचर पर, अगर हाई टेम्परेचर लिया है तो ऑर्थो प्रोडक्ट बनेगा, लो टेम्परेचर लिया है तो पैरा प्रोडक्ट बनेगा। हाई टेम्परेचर पर ऑर्थो प्रोडक्ट और लो टेम्परेचर पर पैरा प्रोडक्ट, दिख रहा होगा आपको। हाई टेम्परेचर पर ऑर्थो प्रोडक्ट और लो टेम्परेचर पर पैरा प्रोडक्ट, लेकिन दोनों कब मिलेंगे, जब हम रूम टेम्परेचर लें, यानी कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड जो हमारा रूम टेम्परेचर है, यानी इसे लिख सकते हैं हम कमरे के ताप पर, रूम टेम्परेचर पर क्या मिलता है, ऑर्थो व पैरा का मिश्रण प्राप्त होता है, मिश्रण प्राप्त होता है, ठीक है। अगर हम रूम टेम्परेचर पर करा रहे हैं रिएक्शन तो ऑर्थो और पैरा दोनों प्राप्त होंगे, दोनों का मिक्सचर बनेगा। अगर हाई टेम्परेचर पर करा रहे हैं तो केवल ऑर्थो समावयवी बनेगा, और अगर लो टेम्परेचर पर करा रहे हैं तो केवल क्या बनेगा, पैरा समावयवी, ठीक है। हाई टेम्परेचर पर केवल ऑर्थो क्यों बन रहा है, क्योंकि हम यहाँ देख सकते हैं हाइड्रोजन और ये क्या कर सकता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, है ना। और हाई टेम्परेचर पर क्या होगा कि जब वो टेम्परेचर, ये हम चलो बाद में एक्सप्लेन करेंगे, पहले आप नोट कीजिए, फिर हम मैकेनिज्म देखते हैं इसका, उसके बाद एक्सप्लेन करेंगे कि क्यों ऑर्थो और क्यों पैरा बन रहा है।
ठीक है, आगे चलते हैं, इसका मैकेनिज्म देखेंगे। इसका मैकेनिज्म दो मैकेनिज्म है, एक मैकेनिज्म नहीं है इसका, इसके दो मैकेनिज्म है। दो मैकेनिज्म क्यों है? क्योंकि दो साइंटिस्ट ने अलग-अलग मैकेनिज्म दिए हैं इसके, ठीक है। तो इसके हम दोनों मैकेनिज्म पढ़ेंगे, जो दोनों साइंटिस्ट ने दिए हैं वो दोनों मैकेनिज्म हम पढ़ेंगे। तो इसका मैकेनिज्म देखते हैं, ठीक है। मैकेनिज्म दो हैं इसके, ठीक है। पहला तो है, पहला जो है वो है अंतराण्विक, अंतराण्विक क्रियाविधि। पहला मैकेनिज्म क्या है? अंतराण्विक। इसमें क्या होता है भाई, देखते हैं। अंतराण्विक क्रियाविधि सबसे पहले हम देखेंगे ये किसने दी थी, साइंटिस्ट थे वॉल्ट जेली, ठीक है। कौन से थे? वॉल्ट जेली, इन्होंने दी थी ये रिएक्शन। किसने दी थी? वॉल्ट जेली ने इस क्रियाविधि को प्रस्तुत किया था। किसने दी थी? वॉल्ट जेली ने दी थी, ठीक है। क्या है ये मैकेनिज्म? हमारे पास क्या था? हमारे पास था फिनॉल, ठीक है। हमारे पास क्या था? फिनॉल। हमने क्या लिया हुआ है यहाँ पर? हमने लिया हुआ था C H three C double bond O C L लिया था, है ना। तो यहाँ से क्या होगा? यहाँ से H plus निकलेगा। हम जानते हैं ये रिएक्शन हम बहुत पहले भी कर चुके हैं OH ग्रुप की वजह से। तो यहाँ पर ये क्या होता है? एसिडिक होता है। तो ये H plus देगा तो यहाँ पर क्या बनेगा? O minus. जैसे कि ये रिएक्शन कैसे होगा? इस तरीके से होगा। ऑक्सीजन के पास क्या है? लोन पेयर। और ये कार्बोनिल का जो कार्बन है ये क्या होता है? डेल्टा पॉजिटिव और ये डेल्टा माइनस, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोफिलिक है। तो ये लोन पेयर यहाँ अटैक करेंगे, ये बॉन्ड ऊपर जाएगा, वापस नीचे आएगा और यहाँ से कौन बाहर निकल जाएगा? सी एल माइनस यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। कौन बाहर निकल जाएगा? सी एल माइनस। तो यहाँ से सी एल माइनस और यहाँ से एच प्लस निकलेगा। तो पहले देख लेते हैं क्या होगा यहाँ पर, one by one step explain करते हैं। ओ एच तो पहले से ही जुड़ा हुआ है, अब क्या जुड़ जाएगा इस पर? सी ओ सी एच थ्री। जैसे ही ऑक्सीजन तीन बॉन्ड बनाएगा इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा? Positive charge. Positive charge यहाँ से कौन निकला था? यहाँ से निकला था सी एल माइनस। तो सी एल माइनस क्या करेगा? इस एच प्लस को ले लेगा और यहाँ पर ये ऑक्सीजन पर अपने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर देगा। तो सबसे पहले क्या बनेगा? सबसे पहले तो आपके पास ये बनेगा, यहाँ पर बनेगा O C double bond O C H three, ठीक है। सबसे पहले तो यही बनता है, ओ एसिलेटेड प्रोडक्ट बनता है। कैसा प्रोडक्ट बना है? ओ एसिलेटेड प्रोडक्ट, यानी कि एसाइल ग्रुप कहां पर जाकर जुड़ा है? ऑक्सीजन पर जाकर जुड़ा है। अब हम इसको आगे रिएक्ट कराएंगे फर्दर किसके साथ? A L C L three के साथ। किसके साथ रिएक्ट कराना है हमें इसे? A L C L three के साथ। तो जो A L C L three के साथ ये क्या करेगा?
A L C L three के साथ हम जानते हैं A L C L three क्या होता है, एक लुईस अम्ल है। एल एल्यूमिनियम यहाँ पर किस, कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था में, प्लस थ्री, यानी कि एक लुईस अम्ल होता है, इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। यहाँ पर ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, तो ये क्या करेगा, A L C L three जाएगा और ऑक्सीजन से जाकर जुड़ जाएगा, तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा। ठीक है, यहाँ पर क्या है, ऑक्सीजन एक तरफ जुड़ा हुआ है A L C L three, जैसे ही एल्यूमिनियम इससे जुड़ेगा इस पर आएगा नेगेटिव चार्ज, और इधर कौन जुड़ा हुआ है, C double bond O C H three, और ऑक्सीजन के तीन बॉन्ड बनते ही इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब क्या करेगा, ये जो ऑक्सीजन है अपने इलेक्ट्रॉनों को वापस खींचेगा। क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉनों को वापस खींचेगा, किससे, C O C S three group से खींचेगा। तो क्या बनेगा यहाँ से, यहाँ से हमको क्या प्राप्त होगा, हमको प्राप्त होगा यहाँ से ये ओ, और इससे जुड़ा हुआ कौन है, A L C L three, इस पर तो है नेगेटिव चार्ज और ऑक्सीजन कैसा रह गया हमारा, न्यूट्रल। साथ में बाहर क्या निकला है, बाहर निकला है C double bond O C H three, इसने अपने इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन ने खींच लिए इसके बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन, तो इस पर चार्ज कैसा आएगा, पॉजिटिव। चार्ज कैसा आएगा, पॉजिटिव। तो यहाँ पर हमारे पास कौन है, यहाँ पर ये है न्यूक्लियोफाइल और ये है हमारे पास कौन, इलेक्ट्रोफाइल। तो कर दो आगे रिएक्शन कैसे होगी, ठीक है, एक है हमारे पास न्यूक्लियोफाइल और दूसरा कौन है हमारे पास, इलेक्ट्रोफाइल। तो देखते हैं आगे क्या होगा। ये है ना हमारे पास O A L C L three, इस पर कैसा चार्ज है, माइनस चार्ज है। हम जानते हैं ऑक्सीजन पर क्या है, लोन पेयर है, ठीक है। लोन पेयर क्या करेंगे, यहाँ आएँगे और ये जाएगा यहाँ ऑर्थो स्थिति पर। सबसे पहले हम ऑर्थो प्रोडक्ट बनाकर देख लेते हैं, ठीक है। बनेंगे तो दोनों ही, ये डिपेंड करता है टेम्परेचर पर। टेम्परेचर अगर हमने हाई लिया है तो ऑर्थो बनेगा, लो लिया है तो पैरा बनेगा। हम दोनों तरीके के देख लेते हैं। बस आपको क्या करना है, अगर आपको टेम्परेचर हाई दिया है तो केवल ऑर्थो प्रोडक्ट बनाओगे, और अगर टेम्परेचर लो दिया है तो सीधे पैरा प्रोडक्ट बनाओगे, और अगर रूम टेम्परेचर दिया है तो फिर आपको दोनों ही बनाने हैं। तो ये क्या बनाएगा, ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ये बॉन्ड इधर है, ये डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर है A L C L three. Oxygen पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव, और यहाँ पर क्या है, नेगेटिव चार्ज। साथ में हमारे पास क्या है, C O C H three, यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज। तो ये नेगेटिव चार्ज अटैक कर देगा इस कार्बन पर, क्या बना लेगा, ये बना लेगा A L C L three positive negative, ये बॉन्ड एज it is रहेंगे और यहाँ पर जुड़ जाएगा C double bond O C H three. अब ये रिंग एरोमेटिक नहीं रही, अब ये रिंग क्या हुई, एरोमेटिक नहीं रही, तो ये वापस एरोमेटिक होना चाहिए। ये अपने इलेक्ट्रॉन इधर देगा और ये इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, ऑक्सीजन पर जाएगा। तो यहाँ से कौन बाहर निकलेगा, H plus जो है वो बाहर निकलेगा। क्या बनेगा, ये बनेगा यहाँ पर जुड़ जाएगा C O C S three. अब देख लीजिए क्या बनेगा यहाँ पर, ठीक है। जैसे ये ऑक्सीजन पर जाएगा, यहाँ से कौन निकला, H plus निकला, यहाँ से कौन निकला है, H plus, ठीक है। और ये C L minus, A L C L three पर कैसा चार्ज है, माइनस, तो ये क्या त्यागेगा, एक सी एल त्यागेगा। क्या त्यागेगा यहाँ पर से, एक सी एल त्यागेगा। यहाँ से H plus निकला, ये वाला H plus, और यहाँ से कौन निकलेगा, सी एल माइनस। तो आपस में मिलकर क्या बना लेंगे यहाँ पर, एच सी एल बना लेंगे। क्या बना लेंगे, एच सी एल। और यहाँ पर क्या बचेगा, O A L C L two. क्या बचा है, O A L C L two. अब आगे हमको क्या कराना है, वर्कअप कराना है, जो हम कराते हैं हमेशा, वर्क अप कराना है। वर्कअप में क्या है, यहाँ पर एच सी एल बनाए ना, एसिड बनाए, और एसिड बनाए तो अब आगे यूज होगा, तो एसिड से हमको क्या मिलते हैं, एच प्लस मिलेगा, है ना। और एच प्लस को कौन ले लेगा, ऑक्सीजन ले लेगा, ठीक है, ऑक्सीजन ले लेगा। और यहाँ से क्या निकलेगा, सी एल माइनस, एक तो एच प्लस निकलेगा और दूसरा क्या निकलेगा, C L minus. C L minus को कौन ले लेगा, A L C L two ले लेगा। तो यहाँ से बाहर कौन निकलेगा, A L C L two, एक सी एल माइनस ले लेगा, तो क्या बाहर निकलेगा, A L C L three. यानी कि A L C L three को उत्प्रेरक के रूप में यूज किया था, अब वो हमें वापस प्राप्त हो गया है, ठीक है। और एच प्लस कहाँ जुड़ जाएगा, फिनॉल पर आकर जुड़ जाएगा। तो इस तरीके से हमें हमारा प्रोडक्ट प्राप्त हो जाएगा। ये बन जाएगा ओ एच, यहाँ पर जुड़ जाएगा सी ओ सी एच टू, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया ऑर्थो हाइड्रोक्सी एसीटोफिनोन। क्या बन गया, ऑर्थो हाइड्रोक्सी एसीटोफिनोन, ठीक है। लेकिन अगर हमें पैरा बनाना हो, लेकिन अगर हमें पैरा प्रोडक्ट बनाना हो तो हम पैरा प्रोडक्ट भी बना सकते हैं। ऊपर की स्टेप तो सारी सेम रहेंगी वहां तक, लास्ट स्टेप तक, ठीक है। चेंज कहाँ आएगा, अगर आपको पैरा बनाना है तो चेंज आएगा यहाँ पर, कहाँ पर, यहाँ पर। चेंज में क्या होगा कि ये वाला बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ और ये वाला बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा यहाँ, इसी से बनेगा। यहाँ तक तो सेम रहेगी रिएक्शन, इसके आगे चेंज हो जाएगी। आगे क्या चेंज होगी कि ये बन जाएगा इस तरीके से, पहले ऑर्थो बना था और अब क्या बनेगा, ये पैरा बन जाएगा। तो O A L C L three minus और यहाँ पर क्या आ जाएगा प्लस, और नेगेटिव चार्ज कहाँ पर आ जाएगा, इस पॉइंट पर, ठीक है। और क्या है हमारे पास, C O C S three positive, तो नेगेटिव चार्ज अटैक कर देगा कार्बन पर, और ये क्या बना लेगा, ये बना लेगा double bond O A L C L three negative और ये हो गया पॉजिटिव, ठीक है। यहाँ पर जुड़ गया सी ओ, ऐसे लिखो सी ओ सी एस थ्री। अब यहाँ पर क्या होगा, एच होगा, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन इधर देगा, ये बॉन्ड इधर जाएगा और ये बॉन्ड कहाँ जाएगा, ऊपर। तो यहाँ से क्या हो जाएगा बाहर, minus H C L, H C L जो है वो बाहर हो जाएगा और क्या बनेगा, इस तरीके से बनेगा।
ऑक्सीजन और यहाँ जुड़ा होगा A L C L two और ये रिंग वापस से एरोमेटिक हो गई। पैरा पोजीशन पर कौन आ गया? C O C S three group आ गया। अब ये एच सी एल इससे रिएक्ट करेगा और क्या बना लेगा? क्या बना लेगा? पैरा प्रोडक्ट की फॉर्मेशन कर लेगा इस तरीके से। यहाँ पर आ जाएगा ओ OH, ठीक है, माइनस हो जाएगा यहाँ से A L C L three और यहाँ पर आ जाएगा C double bond O C H three. तो ये क्या बन गया? पैरा हाइड्रोक्सी एसीटोफिनोन, ठीक है। इसी रीअरेंजमेंट का नाम है फ्राइज रीअरेंजमेंट। क्या है इस रीअरेंजमेंट का नाम? इस रीअरेंजमेंट का नाम है फ्राइज रीअरेंजमेंट। सॉरी आपको दिखा नहीं होगा, अब दिख रहा होगा आपको क्लियर, ठीक है। नोट कीजिए जल्दी से, नोट कीजिए जल्दी से। ये क्या है आपका? फ्राइज रीअरेंजमेंट ये होगा, ठीक है। यहाँ पे इस स्टेप में चेंज आएगा, ठीक है, यहीं से बाकी सारा तो सेम होगा। अगर पैरा भी बनाना है यानी लो टेम्परेचर पर भी करना है तो बाकी सारा सेम होगा, बस यहाँ पर चेंज हो जाएगा। इस जगह पर हमने क्या बनाया था? ऑर्थो बनाया था, तो चार्ज आएगा इस पोजीशन पर, और अगर पैरा बनाना है तो ये बॉन्ड इधर आ जाएगा और चार्ज कहाँ जाएगा? पैरा पोजीशन पर। तो वही ले आए हम, पैरा पोजीशन पर चार्ज ले आए और बाकी की रिएक्शन तो सेम जैसे ऊपर वाली थी। सी ओ सी एस थ्री पर अटैक किया, ये बना, रिंग वापस एरोमेटिक हुई, यहाँ से H plus निकला, यहाँ से Cl minus निकला, क्या बना? HCl। HCl अम्ल होता है तो काम क्या करेगा? H plus देने का। इस H plus को कौन ले लेगा? ऑक्सीजन, ठीक है। और यहाँ से AlCl2 बाहर निकलेगा, साथ में यहाँ पर क्या निकला था? Cl minus. AlCl2 के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेगा? AlCl3 बना लेगा। और यहाँ पर वापस से क्या जनरेट हो जाएगा हमारे पास? फिनॉल। तो ये बन गया हमारे पास पैरा हाइड्रोक्सी एसीटोफिनॉन। इसे बोलते हैं हम फ्राइज रीअरेंजमेंट, ठीक है। अब ये देख लेते हैं कि ऐसा क्या होता है कि लो टेम्परेचर पर ये मेजर प्रोडक्ट है और हाई टेम्परेचर पर ये मेजर प्रोडक्ट है। तो इसका रीजन है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। क्या है रीजन? Hydrogen bonding. अब आप बताओ, टेम्परेचर कम होगा तो मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी कम होगी, काइनेटिक एनर्जी कम होगी तो मॉलिक्यूल क्या होंगे? पास पास होंगे, है ना। ये मॉलिक्यूल है, इसमें ऑक्सीजन है, हो सकता है यहाँ पर दूसरा ऐसा ही मॉलिक्यूल हो जिसमें एच ग्रुप हो, तो क्या करेगा? इस ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेगा, जो कि दो मॉलिक्यूल्स के बीच में होगी, दो अलग अलग मॉलिक्यूल्स के बीच में होगी। इसको बोलते हैं अंतरा आणविक हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है, इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो दो मॉलिक्यूल्स के बीच में होती है, तो जिसकी वजह से ये प्रोडक्ट स्टेबल हो जाता है, ठीक है, तो पैरा प्रोडक्ट बनता है। यहाँ पर बात करें टेम्परेचर क्या हो गया? हाई। हाई टेम्परेचर होगा तो मॉलिक्यूल क्या होगा? दूर दूर, और मॉलिक्यूल दूर दूर हो जाएंगे तो जो दो मॉलिक्यूल्स के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही थी वो पॉसिबल नहीं है। तो फिर यहाँ पर कौन सी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी? तो यहाँ पर केवल मॉलिक्यूल के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो सकती है, क्योंकि दूसरा मॉलिक्यूल तो बहुत दूर है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या करेंगे? इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसलिए ये वाला प्रोडक्ट स्टेबल है, ठीक है। तो इसलिए नोट कीजिए, फिर देखते हैं इसका दूसरा मैकेनिज्म। ये तो था पहला मैकेनिज्म, कौन सा था? अंतराणविक क्रियाविधि। अब दूसरे साइंटिस्ट ने जो दूसरा मैकेनिज्म दिया वो भी देख लेते हैं, छोटा सा है, मिटा देती हूँ।
दूसरा जो मैकेनिज्म है वो है, ये अंतरा आणविक था और दूसरा है अंतः आणविक। एक तो अंतरा आणविक था तो दूसरा कौन सा होगा? अंतः आणविक क्रिया विधि, ठीक है। इसको दूसरे साइंटिस्ट ने दिया था, इन्होंने कहा नहीं अंतः आणविक होती है, अंतरा आणविक ना होकर के कैसी होती है? अंतः आणविक होती है। तो इसको किसने दिया था? एक साइंटिस्ट थे क्रॉफोर्ड। कौन थे? क्रॉफोर्ड ने इस क्रियाविधि को प्रतिपादित किया, ठीक है। देख लेते हैं इन्होंने क्या कहा, ठीक है। शुरुआत का रिएक्शन तो बिल्कुल वैसा ही होगा जैसे वहां हुआ था, यानी कि एक चीज तो बनेगी, फिनॉल जो होगा, फिनॉल होगा ये इसके साथ रिएक्ट करेगा, किसके साथ? C S three C O C L. इसका मैकेनिज्म पहले ही देख चुके हैं कैसे बनेगा, तो ये तो डेफिनेटली बनेगा। ऑर्थो, सॉरी ऑर्थो नहीं, ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ सी ओ सी एस थ्री, ठीक है, ओ एसाइलेटेड प्रोडक्ट, ठीक है, ये बनेगा। आगे भी रिएक्शन सेम होगी, किसके साथ? A L C L three के साथ। आगे किसके साथ रिएक्ट करेगा? A L C L three के साथ। ऑक्सीजन पर क्या है? लोन पेयर। ये भी पार्ट क्या रहेगा यहाँ पर? सेम रहेगा, बिल्कुल वैसे ही जैसा अभी हुआ था, बस डिफरेंस कहाँ आएगा? ये बनेगा ना जब हमारे पास ये बनेगा ऑक्सीजन, ठीक है, एक तरफ जुड़ा हुआ है सी ओ सी एस थ्री और एक तरफ जुड़ जाएगा A L C L three, ये माइनस ये पॉजिटिव, ठीक है। यहाँ तक तो मैकेनिज्म दोनों की सेम रहेगी, वहां पर भी यहाँ तक बना ये मॉलिक्यूल बना था और यहाँ पर भी ये इंटरमीडिएट या ये मॉलिक्यूल जो भी कहना चाहो आप बना है, ठीक है। अब यहाँ से स्टेप चेंज हो जाता है इंटर मॉलिक्यूलर में, यानी कि अंतः आणविक, अंतः आणविक मतलब इंटर मॉलिक्यूलर, यानी कि यहाँ पर बाहर से कोई आकर इस पर अटैक करेगा निकलेगा ऐसा कुछ नहीं होगा, बाहर से कोई नहीं आएगा अटैक करने और रीअरेंजमेंट कराने, यहाँ पर बाहर से कोई भी नहीं आएगा रीअरेंजमेंट कराने, जो भी रीअरेंजमेंट होगा वो अंतः आणविक होगा, यानी मॉलिक्यूल के अंदर एक ही स्टेप के अंदर होगा, सिंगल स्टेप के अंदर, ठीक है। तो क्या होता है यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर क्या होता है कि ये वाला जो बॉन्ड है ऑक्सीजन पर कैसा चार्ज आया है? पॉजिटिव चार्ज आया है, तो ये वाला जो बॉन्ड है ये शिफ्ट होता है इस रिंग पर, कहां पर शिफ्ट होगा? इस रिंग पर शिफ्ट होगा, ऑक्सीजन से टूटेगा बॉन्ड और कहां शिफ्ट हो जाएगा? फिनाइल रिंग पर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर ये क्या करेगा? ये अपने इलेक्ट्रॉन इधर दे देगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन इधर दे देगा, ठीक है। या मैं ऐसे दिखाऊं, वन मिनट, बॉन्ड इधर बना देती हूँ आपको बेटर समझ में। ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ठीक है, यहाँ शिफ्ट होगा। जैसे ही ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? ऑक्सीजन पर। यानी कि ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन किसको दे देगा? ऑक्सीजन को दे देगा, क्योंकि ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो यहाँ से कौन अलग होगा? यहाँ से जैसे ही इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दे देगा तो इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। कैसा आ जाएगा? पॉजिटिव। ये बॉन्ड यहाँ आया तो ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा? यहाँ पर शिफ्ट होगा। और यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा? नेगेटिव चार्ज। और नेगेटिव चार्ज कहाँ अटैक कर देगा? पॉजिटिव पर। यानी कि ये जो C O C S three group है ये आकर कहाँ जुड़ जाएगा? यहाँ जुड़ जाएगा, ठीक है, कहाँ जुड़ जाएगा? ऑर्थो पोजीशन पर आकर जुड़ जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा देखते हैं कि ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, यहाँ से ये मुक्त होगा, तो क्या बनेगा यहाँ पर? ये बनेगा, यहाँ पर बनेगा सी, अरे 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 गड़बड़, सॉरी। यहाँ पर क्या होते हैं, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर होते हैं ना, तो लोन पेयर यहाँ शिफ्ट होते हैं, ठीक है। पहले ये बॉन्ड टूटेगा, ऑक्सीजन पर लोन पेयर आएँगे, वो यहाँ शिफ्ट होंगे, तो यहाँ पर क्या बनेगा? Double bond, double bond O, और यहाँ पर क्या बन जाएगा? C O C S three. Ring aromatic नहीं है, और यहाँ पर इसके साथ क्या जुड़ा हुआ है? A L C L three minus, और ये कैसा है? पॉजिटिव। यहाँ पर क्या होता है? एच प्लस। तो रिंग वापस से क्या होगी? एरोमेटिक होगी। नीचे लिख देते हैं आगे का रिएक्शन। रिंग वापस से क्या होगी? एरोमेटिक होगी, और ये बन जाएगा, क्या बन जाएगा यहाँ पर? ओ और A L C L two, वहां से एच प्लस निकलेगा, ऊपर से सी एल, तो माइनस क्या हो जाएगा यहाँ से? एच सी एल, ये बनेगा। और रिंग वापस से हमारी एरोमेटिक हो चुकी है, यहाँ पर कौन जुड़ चुका है? सी ओ सी एस थ्री जुड़ चुका है, ठीक है, सी ओ सी एस थ्री जुड़ चुका है। आगे हम इसका क्या करा देंगे? वर्कअप, वही जो कराते हैं वर्कअप करा देंगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या बन जाएगा? वर्कअप कराते ही यहाँ पर बन जाएगा, यहाँ पर वापस से बन जाएगा फिनॉल, और यहाँ पर बन जाएगा सी ओ सी एस थ्री, ठीक है, और माइनस हो जाएगा यहाँ से A L C L three, जो हमारा क्या था, जो हमारा कैटलिस्ट था। तो इस तरह से ये रिएक्शन होती है, ये रीअरेंजमेंट होती है। यहाँ पर इस स्टेप को समझना जरूरी है, है ना। समझ में तो आ रहा है ना? एक और बार फिर से समझा देती हूँ, क्लियर बना के, थोड़ा बड़ा बड़ा, अगर नहीं समझ में आ रहा हो थोड़ा बड़ा बना के समझाती हूँ। ये है, ये ऑक्सीजन यहाँ पर जुड़ा हुआ है A L C L three, इस पर माइनस, इधर जुड़ा हुआ है C double bond O C H three. तो क्या होगा, ऑक्सीजन पर पहले क्या आएगा? पॉजिटिव चार्ज आएगा, है ना, पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे ही ये अपने इलेक्ट्रॉन इधर देगा, ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो इलेक्ट्रॉन खींचेगा अपने ऑक्सीजन, कहाँ से खींचेगा? सी ओ सी एस थ्री। जैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रॉन खींचेगा ये तो अलग हो जाएगा, ये इससे हट जाएगा, और यहाँ से क्या अलग होगा? सी ओ पर कैसा चार्ज रह जाएगा? पॉजिटिव चार्ज, जैसा हमने पीछे देखा था, यहाँ पर कैसा चार्ज रह जाएगा? Positive charge. जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन इस पर शिफ्ट करेगा तो ऑक्सीजन पर लोन पेयर आएँगे ना, जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएँगे तो पॉजिटिव चार्ज तो चला जाएगा ऑक्सीजन का, क्या बचेंगे? लोन पेयर। तो लोन पेयर को कहाँ शिफ्ट करेगा ये? यहाँ पर शिफ्ट करेगा। और ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? यहाँ पर। यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा? नेगेटिव चार्ज। यहाँ पर कैसा चार्ज है? पॉजिटिव चार्ज। तो ये दोनों आपस में क्या कर लेंगे? बॉन्ड बना लेंगे। तो वही तो किया है, बाकी तो आप जानते हैं, रेस्ट is history, जानते हो आप। नोट कर लो जल्दी से, नोट कर लो जल्दी से। फिर लास्ट करते हैं इसको, Phenols को खत्म करते हैं। इसमें एक तरह के रिएक्शंस और बचे हैं, उनको और देख लेते हैं। ठीक है, जल्दी से कीजिए। अब अगला रिएक्शन देखते हैं। फ्राइज रीअरेंजमेंट खत्म, इंपॉर्टेंट है। I hope समझ में आया होगा आपको, एक एक स्टेप एक्सप्लेन किया गया है अच्छे से आपको। ठीक है, अब लास्ट है इस लेक्चर का, वो है संघनन अभिक्रियाएं, कंडेंसेशन रिएक्शन। जब मैं शुरुआत में फिनॉल शुरू किया था तो तुमको बोला था कि जो फिनॉल है दो तीन तरह की रिएक्शंस देता है। कैसे? एक तो ओ एच ग्रुप की वजह से, दूसरे रिएक्शन फिनोलिक समूह की वजह से यानी उसमें बेंजीन रिंग की वजह से, और तीसरे रिएक्शन देता है ये संघनन अभिक्रियाएं। कौन सी देता है? संघनन अभिक्रियाएं। तो जो हम पढ़ने वाले हैं वो है, कौन सी पढ़ने वाले हैं? फिनॉल की संघनन अभिक्रियाएं। किसकी? फिनॉल की। ठीक है, फिनॉल की संघनन अभिक्रियाएं क्या होती हैं? संघनन अभिक्रियाएं ट्वेल्थ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, है ना, आप जानते होंगे क्या होती हैं संघनन अभिक्रियाएं। संघनन अभिक्रियाएं पॉलीमर रिएक्शन सुने होंगे ना, पॉलीमराइजेशन, उसमें क्या होता है, मोनोमर यूनिट्स आते हैं और आपस में एक दूसरे से क्या होते जाते हैं, जुड़ते चले जाते हैं। तो यहाँ पर भी क्या होता है, यहाँ पर भी क्या होगा कि संघनन, ये संघनन भी एक तरह का पॉलीमराइजेशन रिएक्शन है, मॉलिक्यूल्स आएँगे और आपस में क्या हो जाएँगे, जुड़ जाएँगे। और संघनन रिएक्शन में क्या होता है, पॉलीमर जब बनते हैं तो कोई भी चीज़ बाहर नहीं निकलती, यानी कि इसमें से कोई भी मॉलिक्यूल एलिमिनेट नहीं होता। लेकिन जब संघनन होता है तो या तो पानी का मॉलिक्यूल या अमोनिया या अल्कोहल का मॉलिक्यूल क्या होता है, बाहर निकलता है। तो जो ऐसी अभिक्रियाएं होती हैं उनको क्या बोलते हैं हम, संघनन अभिक्रियाएं। यानी कि यहाँ पर क्या निकलेगा, पानी का मॉलिक्यूल जो होगा बाहर निकलेगा। और इन रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, संघनन अभिक्रियाएं, कंडेंसेशन रिएक्शन। तो देखते हैं फिनॉल कुछ कंडेंसेशन रिएक्शन देता है कि वो कौन कौन सी हैं। ठीक है, इसकी कंडेंसेशन रिएक्शन पढ़नी है हमें, दो तीन रिएक्शंस हैं, जल्दी से खत्म करके इस यूनिट को खत्म। ठीक है, जो सबसे पहली संघनन अभिक्रिया हम पढ़ने वाले हैं वो है लेडरर मनासे। कौन सी पढ़ने वाले हैं? लेडरर लेडरर मानेसे अभिक्रिया। नेम रिएक्शन है, इंपॉर्टेंट हो जाती है इसलिए। इंपॉर्टेंट है, कौन सी अभिक्रिया? लेडरर मानेसे अभिक्रिया, या इसको बोलते हैं लेडरर मनासे रिएक्शन, ठीक है। इसमें फिनॉल की रिएक्शन किससे होती है? फॉर्मल्डिहाइड से होती है। एक्चुअल में ये क्या है? फिनॉल की अभिक्रिया है, किसके साथ? फॉर्मल्डिहाइड। फॉर्मल्डिहाइड यानी कि एच सी एच ओ, सबसे सिंपल एल्डिहाइड जो होता है एच सी एच ओ के साथ है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि फिनॉल के फिनॉल किसके साथ? एल्डिहाइड। कैसा भी हो सकता है, एलिफेटिक भी हो सकता है और एरोमेटिक भी हो सकता है। तो फिनॉल एरोमेटिक तथा एलिफेटिक एल्डिहाइड के साथ के साथ अम्ल या अम्ल या अम्ल भी हो सकता है और क्षार भी हो सकता है। रिएक्शन अम्ल की उपस्थिति में भी हो सकती है और क्षार की उपस्थिति में भी हो सकती है। तो अम्ल या क्षार की उपस्थिति में, अम्ल या क्षार ये किसका काम करते हैं? यहाँ पर उत्प्रेरक का काम करेंगे, यानी कि रिएक्शन को फास्ट करने का काम करेंगे। तो अम्ल या क्षार उत्प्रेरक की, अम्ल या क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में क्या होता है? ऑर्थो व पैरा स्थितियों पर संघनन अभिक्रियाएँ अभिक्रियाएँ देता है। ठीक है, क्या होगा? फिनॉल अपनी ऑर्थो और पैरा स्थितियों पर संघनन रिएक्शन, कंडेंसेशन रिएक्शन देगा। किसकी उपस्थिति में? ये रिएक्शन क्षार की क्षार उत्प्रेरक की उपस्थिति में भी हो सकती है और अम्लीय उत्प्रेरक की उपस्थिति में भी हो सकती है। और यहाँ पर जो संघनन होगा, यानी कि जो वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, वो या तो कहाँ से निकलेगा? या तो ऑर्थो पोजीशन का हाइड्रोजन जाएगा वाटर मॉलिक्यूल बनाने में, या तो फिर पैरा पोजीशन का। अब हम देखते हैं ऑर्थो पोजीशन का जाता है या पैरा पोजीशन का जाता है, और यहाँ पर होता क्या है एक्चुअल में, वो हम देखते हैं। ठीक है, क्या होता है यहाँ पर कि जब हम फिनॉल की, जब हम फिनॉल को फॉर्मल्डिहाइड लिया, हमने जो एल्डिहाइड लिया है वो क्या है? Formaldehyde, H C H O के साथ। ठीक है, किसकी भी उपस्थिति में हो सकता है, एसिड की प्रेजेंस में भी हो सकता है और बेस यानी अम्ल और क्षार किसी की भी उपस्थिति में हो सकता है। हम दोनों तरीके से देखेंगे, अम्ल की उपस्थिति में भी देखेंगे और क्षार की उपस्थिति में भी देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हमें दो प्रोडक्ट प्राप्त होंगे। क्या प्राप्त होंगे? दो प्रोडक्ट। एक तो होगा ऑर्थो पोजीशन पर C H two O H आकर जुड़ जाएगा और एक प्रोडक्ट बनेगा पैरा पोजीशन पर कौन जुड़ जाएगा? C H two O H आकर जुड़ जाएगा। तो एक तो हमको ऑर्थो प्रोडक्ट प्राप्त होगा और दूसरा क्या प्राप्त होगा हमको? पैरा प्राप्त होगा। ठीक है, ये कैसा होता है? माइनर प्रोडक्ट होता है, यानी कम मात्रा में बनता है। और ये कैसा प्रोडक्ट होता है? मेजर प्रोडक्ट होता है। ये तुम शुरुआत से ही बताते आ रहे हैं ना, कि जो फिनॉल है वो ज़्यादातर पैरा प्रोडक्ट जो होता है वो मेजर प्रोडक्ट देता है। बहुत सी रिएक्शन में टेम्परेचर पर डिपेंड करता है कि ऑर्थो बनेगा या पैरा बनेगा। वैसे नॉर्मली तो फिनॉल पैरा प्रोडक्ट ही मेजर प्रोडक्ट देता है, तो ये बनता है हमारा मेजर प्रोडक्ट। ठीक है, अब ये रिएक्शन होती कैसे है देख लेते हैं मैकेनिज्म। मैकेनिज्म हम दो तरीके से देखेंगे। पहले देखेंगे हम अम्ल की उपस्थिति में, अम्ल की उपस्थिति में कैसे रिएक्शन होगी। तो अम्ल उपस्थित है और हमारे पास क्या है, एच सी एच ओ है। इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ, H C double bond O H, साथ में क्या उपस्थित है, अम्ल। अम्ल के पास क्या होते हैं, एच प्लस, है ना, और इस ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर। ये क्या करेगा, यहाँ से एच प्लस को एक्सेप्ट कर लेगा। यहाँ से क्या करेगा ये, एच प्लस को एक्सेप्ट कर लेगा। एच प्लस को एक्सेप्ट करेगा तो क्या बनाएगा ये, ये कुछ ऐसा बन जाएगा, H C double bond O, यहाँ पर एच और यहाँ पर एच। इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव, और ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज स्टेबल नहीं होता। अब ये पॉजिटिव चार्ज को हटाने की कोशिश करेगा, इलेक्ट्रॉन वापस चाहिए इसे, तो ये कहाँ से खींचेगा, डबल बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा एच सी, ये तो बन जाएगा ओ एच एच, और यहाँ पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। अब ये क्या बन गया हमारा, इलेक्ट्रोफाइल बन गया। क्या बन गया है ये हमारा, इलेक्ट्रोफाइल है ये। ठीक है, अब क्या होगा, अब फिनॉल के साथ रिएक्शन होगी जो हम नॉर्मल कराते आ रहे थे अब तक। कर दीजिए, अब तक तो आपको रट गई होगी रिएक्शन। ये है फिनॉल, ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर। ये बॉन्ड इधर आएगा, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, क्या बनाएगा ये, ये बनाएगा double bond O H positive, और यहाँ पर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज है हमारे पास, क्या, H C positive H O, और यहाँ पर क्या है, O H. Negative charge attack कर देगा कार्बन पर, क्या बना लेगा, ये बना लेगा, sorry, double bond O H plus, ठीक है, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, C H two O H आ जाएगा ऑर्थो पोजीशन पर, सी एच टू एच आ गया ऑर्थो पोजीशन पर। अब वापस क्या होगा, रिंग एरोमेटिक होना चाहिए, रिंग एरोमेटिक होना चाहिए। यहाँ पर हमने क्या किया था, अम्लीय माध्यम में कराई थी, तो अम्ल से हमने H plus को उधार लिया था रिएक्शन को आगे करने के लिए, और जब हमने अम्ल को उधार लिया है तो अम्ल वापस भी तो मिलना चाहिए, क्योंकि उत्प्रेरक का काम कर रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या निकलेगा, H plus यहाँ से बाहर निकलेगा, वापस से H plus प्राप्त हो जाता है, और रिंग जो होती है वो एरोमेटिक हो जाती है, और ये बन जाता है हमारे पास।
C H two O H क्या बन जाएगा? ऑर्थो प्रोडक्ट बन गया। बिल्कुल इसी तरह से आप क्या बना सकते हैं? पैरा प्रोडक्ट भी बना सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से क्या बना सकते हैं? पैरा प्रोडक्ट, ठीक है, पैरा प्रोडक्ट भी इसी तरीके से बना सकते हैं। बस क्या होगा, ये बॉन्ड जो है यहाँ शिफ्ट होगा और ये वाला ग्रुप कहाँ जाएगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ जाएगा। पैरा बनाना है तो ये वाला बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ पर और ये जाएगा इधर, तो ये क्या बना लेगा, ये बना लेगा। दोनों ही बनाकर दिखा देते हैं आपको। Double bond O H positive, sorry यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, साथ में हमारे पास क्या है, C H two O H है, इस पर कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज। ये अटैक कर देगा इस पर, क्या बना लेगा ये वापस से, वही दोनों प्रोडक्ट बना के दिखा देते हैं आपको। Double bond O H positive, यहाँ पर जुड़ गया C H two O H, यहाँ पर रहेगा एच। अब क्या होगा, यहाँ से माइनस एच प्लस होगा, ये अपना एच प्लस त्यागेगा, इलेक्ट्रॉन इधर दे देगा अपने, ये बॉन्ड इधर जाएगा और ये बॉन्ड ऑक्सीजन पर जाएगा, तो रिंग वापस से एरोमेटिक हो जाएगी। रिंग वापस से क्या हो जाएगी भाई, एरोमेटिक हो गई और हमको C H two O H प्राप्त होगा। ये कैसा प्रोडक्ट है, पैरा प्रोडक्ट है। क्या है ये, पैरा प्रोडक्ट। तो इस तरह से हमें ऑर्थो और पैरा प्रोडक्ट प्राप्त होते हैं अम्लीय माध्यम में। जल्दी से नोट कीजिए, फिर हम देखते हैं रिएक्शन क्षारीय माध्यम में कैसे होगी। ठीक है, अगर माध्यम क्षारीय हो तो रिएक्शन कैसे होगी, नोट कीजिए जल्दी से। ठीक है, अब देखते हैं क्षार की उपस्थिति में कैसे होगी ये रिएक्शन। ठीक है, अगर किसकी उपस्थिति में कराएँ हम, क्षार की उपस्थिति में। मैकेनिज्म देखेंगे क्षार की उपस्थिति में कैसे होगी। तो हम जानते हैं क्षार क्या होता है, जैसे N A O H, K O H कोई भी लेंगे हम, ठीक है। तो क्षार क्या करते हैं, बेस क्या करते हैं, बेस के पास क्या होता है, ओ एच माइनस होता है, और ओ एच माइनस का काम क्या है, यहाँ से एच प्लस लेना, हम बहुत बार कर चुके हैं, है ना, क्योंकि ये एसिडिक प्रोटॉन होता है, और ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाता है, ऑक्सीजन पर। तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा फिनोक्साइड आयन। ये तो आप खुद भी कर सकते हैं, अब तो मैकेनिज्म में इतना तो ट्रेंड हो गए होंगे कर, इतने सारे मैकेनिज्म करते करते। यहाँ पर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज। फिर क्या होगा, यहाँ पर ये नेगेटिव चार्ज इधर जाएगा, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा। अगर ऑर्थो बनाना है तो यहीं पर रुक जाइए, पैरा बनाना है तो नीचे तक आइए, ठीक है। तो हम यहाँ पैरा बना लेते हैं, बिल्कुल उसी तरह से ऑर्थो बनेगा।
ये बन जाएगा डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, यहाँ पर बॉन्ड, यहाँ पर बॉन्ड, यहाँ पर क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज, ये न्यूक्लियोफाइल बन गया। हमारे पास क्या है, H C double bond O H. हम जानते हैं ये जो सी ओ कार्बन से डबल बॉन्ड ओ जुड़ा हुआ है ये इलेक्ट्रोफिलिक होता है, है ना, ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचेगा, तो ये डेल्टा नेगेटिव होता है और ये डेल्टा पॉजिटिव होता है, यानी कि ये कार्बन जो है वो क्या है, हम दर्शाने की कोशिश करते हैं इन चार्ज से, डेल्टा नेगेटिव और डेल्टा पॉजिटिव से, कि ये जो कार्बन है वो इलेक्ट्रोफिलिक है, और इलेक्ट्रोफिलिक है तो नेगेटिव चार्ज यहाँ अटैक करेगा, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, क्या बनाएगा, ये बनाएगा कुछ इस तरीके से, सॉरी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ आ जाएगा C H two O minus, oxygen पर शिफ्ट हुआ बॉन्ड तो यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा, ओ माइनस आएगा। अब यहाँ पर क्या होगा, वापस से रिंग एरोमेटिक होगी तो यहाँ से H plus निकलेगा, यहाँ से H plus निकलेगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये बॉन्ड यहाँ जाएगा और ये बॉन्ड यहाँ जाएगा, तो कुछ ऐसा बनेगा। रिंग वापस से एरोमेटिक हो गई, यहाँ पर O minus बनता और यहाँ से निकला था H plus, तो ये तो बना लेगा OH, बाकी बचा क्या है सी एच टू और यहाँ पर बचा हुआ है O minus. इसकी रिएक्शन हम क्या करा देंगे, वर्कअप करा देंगे H plus H two O के साथ, क्या करा देंगे हम इसका, वर्कअप करा देंगे, या मैं ऐसे लिख सकती हूँ एच थ्री ओ प्लस के साथ रिएक्शन करा देंगे, वर्कअप कराएंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा O H, C H two O H, ठीक है। इस तरीके से ये रिएक्शन होती है। अगर क्षारीय माध्यम लिया है तो इस तरीके से होगी और अम्लीय माध्यम लिया है तो हमने अभी पीछे देखा था उस तरीके से होगी। जल्दी से नोट कीजिए, फिर देखते हैं हम नेक्स्ट रिएक्शन।
तुमने कब कर दिया अब तुमने कब कर लिया
और अगर आप लोगों ने पढ़ा हो पॉलीमर में बेकेलाइट एक पॉलीमर बनता है, वो इन्हीं से ही बनता है, ठीक है, इन्हीं से बनता है बेकेलाइट पॉलीमर ऑर्थोपैरा से, ठीक है। ये जो रिएक्शन है ये कह सकते हैं इनिशिएटर है बेकेलाइट की फॉर्मेशन के लिए। यहाँ से क्या बनना शुरू होगा, बेकेलाइट की फॉर्मेशन स्टार्ट होगी यहाँ से, ठीक है। आगे चलते हैं, मिटा देती हूँ, आगे देखते हैं। अगर ये रिएक्शन, यही जो लेडर मनासे रिएक्शन है, अगर ये रिएक्शन यहाँ लिख सकते हैं, यदि यह अभिक्रिया, ठीक है, किसकी, एच सी एच ओ की अधिकता में होती है, अधिकता में होती है तो तो क्या होगा, यानी कि फिनॉल फिनॉल तो रहेगा लिमिटेड, फिनॉल तो रहेगा लिमिटेड, ये एक्सिस में ले लिया, मान लो टू ले लिए एच सी एच ओ, तो हमको क्या प्राप्त होगा, तो हमको प्राप्त होगा, मैकेनिज्म बिल्कुल सेम रहेगा, तो हमको ये प्राप्त हो जाएगा, दो प्रोडक्ट प्राप्त होंगे। क्या, एक तो इसकी दोनों ऑर्थो स्थितियों पर कौन आ जाएगा, सी एच टू ओ एच, यहाँ पर भी कौन आ जाएगा, C H two O H, या फिर हमको ये प्रोडक्ट मिलेगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, ओ एच, ठीक है, यहाँ पर C H two O H और एक आ जाएगा C H two O H para position पर। तो अगर ये रिएक्शन फॉर्मल्डिहाइड की बहुत ज़्यादा अधिकता में हो रही है तो हमको ये दो प्रोडक्ट प्राप्त होंगे, और यही दो प्रोडक्ट हैं जो आ, क्या कहते हैं बेकेलाइट की फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। ये दो प्रोडक्ट संघनित होकर क्या बनाएंगे, इसमें ये वाला जो प्रोडक्ट है, है ना, इसके इधर भी सी एच टू एच है, इधर भी सी एच टू एच है, तो इस तरह से संघनित होते जाएंगे, होते जाएंगे, होते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे और किसकी फॉर्मेशन कर लेंगे, बेकेलाइट। बेकेलाइट क्या है, एक थर्मोसेटिंग पॉलीमर है, ठीक है। पॉलीमर जब पढ़े होंगे आपने तो उसमें पढ़ा होगा बेकेलाइट के बारे में, है ना। तो हम लिख सकते हैं कि प्राप्त हाइड्रोक्सी, प्राप्त हाइड्रोक्सी प्राप्त हाइड्रोक्सी मिथाइल फिनॉल फिनॉल संघनित होकर बेकेलाइट का, हिंदी में लिखूं तो बेकेलाइट का निर्माण करते हैं, ठीक है। यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन होगी, बेकेलाइट की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो ये थी रिएक्शन। अब हम दूसरी रिएक्शन देखेंगे, फिनॉल की संघनन अभिक्रिया में हम दूसरी रिएक्शन देखेंगे। अब हम जो रिएक्शन देखने वाले हैं वो एसीटोन से है। किसके साथ रिएक्शन देखेंगे, एसीटोन के साथ, एसीटोन से। एसीटोन क्या होता है भाई, बहुत अच्छे से जानते हैं, ये होता है C H three C double one O C H three. ये क्या है, एसीटोन है। जब हम रिएक्शन फिनॉल की एसीटोन के साथ कराते हैं तो यहाँ पर हम क्या लेंगे, फिनॉल लेंगे। यहाँ पहले देख लेते हैं क्या होता है यहाँ पर कि जब फिनॉल को एसीटोन के साथ, यहाँ से लिख सकते हैं कि फिनॉल एसीटोन के साथ, एसीटोन के साथ टू रेशियो वन में एच सी एल की उपस्थिति में अभिक्रिया कर अभिक्रिया कर क्या बनाता है? फिनॉल ए बनाता है। क्या बनाता है? फिनॉल ए बनाता है। यहाँ पर एक क्या कहते हैं, संघनित उत्पाद प्राप्त होता है जिसको हम बोलते हैं क्या? फिनॉल ए बोलते हैं। ठीक है, रिएक्शन में क्या होने वाला है? Two ratio one. Two ratio one का मतलब दो फिनॉल और एक एसीटोन का मॉलिक्यूल, दो फिनॉल के मॉलिक्यूल और एक एसीटोन का मॉलिक्यूल। तो देखते हैं ये रिएक्शन क्या होती है। फिनॉल के मॉलिक्यूल कितने लेने हैं? दो। एसीटोन का मॉलिक्यूल कितना लेना है? एक। ठीक है, किसकी उपस्थिति में होगी ये रिएक्शन? HCl की उपस्थिति में, वो भी कैसा? कंसंट्रेट HCl की उपस्थिति में। तो हमको प्रोडक्ट क्या मिलेगा? हमको ऐसा प्रोडक्ट मिलेगा कि ये जो सी एस थ्री का जो कार्बोनिल ग्रुप है, ठीक है, उसमें ऑक्सीजन तो हट जाएगा और उससे दो क्या जुड़ जाएंगे? फिनॉल आकर जुड़ जाएंगे। वो भी कौन सी पोजीशन पर? पैरा पोजीशन पर। कौन सी पोजीशन पर जुड़ेंगे फिनॉल? पैरा पोजीशन पर। ये बन जाएगा। इसका नाम क्या है? इसको लिख सकती हूँ ऐसे, C S three C S three. इसका नाम क्या है? इसका नाम है फिनॉल ए। ठीक है, तो डबल बॉन्ड ओ हट गया, उसकी जगह पर दोनों फिनॉल रिंग आकर जुड़ गई, वो भी कौन सी पोजीशन पर से? पैरा पोजीशन पर। कौन सी पोजीशन से? पैरा पोजीशन से। और यहाँ से क्या बाहर निकलेगा? यहाँ से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। वाटर का मॉलिक्यूल कहाँ से निकलेगा? ऑक्सीजन यहाँ है, कंसंट्रेट एच सी एल यहाँ है, इसके मदद से वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। ठीक है, अगर आप इसका मैकेनिज्म देखना चाहें, वैसे तो पूछता नहीं है, लेकिन अगर आप देखना चाहें तो मैकेनिज्म कुछ इस तरीके से होता है। ठीक है, ये है हमारे पास C S three C double bond O C S three. H C L क्या देता है? एच प्लस देगा। ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं? लोन पेयर, ये इस एच प्लस को एक्सेप्ट करेगा। ठीक है, फिर क्या होगा? ये बना लेगा C S three C double bond O H positive. यहाँ पर क्या है? सी एस थ्री। ऑक्सीजन पर फिर से पॉजिटिव चार्ज आया, not stable. क्या करेगा ये? अपने इलेक्ट्रॉनों को वापस खींचेगा, और वापस खींचेगा तो क्या बनाएगा? ये बनाएगा C O H C S three. यहाँ पर भी क्या बनेगा? सी एस थ्री, और इस कार्बन पर कैसा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। कैसा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। हमारे पास क्या है? फिनॉल है। क्या है? फिनॉल। तो हम देख सकते हैं कैसे रिएक्ट करेंगे ये दोनों फिनॉल, वो देखते हैं हम। फिनॉल है, फिनॉल के पास ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं? लोन पेयर। ये बॉन्ड इधर जाएगा, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा, और ये वाला बॉन्ड कहाँ जाएगा? पैरा पोजीशन पर आ जाएगा। दिख तो रहा है ना, ये वाला बॉन्ड कहाँ जाएगा? पैरा पोजीशन पर। तो ये क्या बनाएगा? ये कुछ ऐसा बन जाएगा, double bond O H positive, ये डबल बॉन्ड, यहाँ पर क्या आया? नेगेटिव चार्ज। साथ में हमारे पास क्या है? हमारे पास है सी ओ एच, इधर भी सी एस थ्री, इधर भी क्या जुड़ा हुआ है? सी एस थ्री, और इस कार्बन पर कैसा चार्ज है? पॉजिटिव चार्ज। ये यहाँ पर अटैक कर देगा। ये क्या कर देगा? यहाँ पर अटैक कर देगा। जैसे ही अटैक करेगा क्या बनेगा? ये बनेगा ठीक है, यहाँ पर बनेगा C, C S three, C S three, यहाँ पर क्या बन जाएगा ओ एच, लेकिन रिंग एरोमेटिक नहीं है, रिंग एरोमेटिक नहीं है तो यहाँ से कौन निकलेगा, एच प्लस निकलेगा। ये इधर शिफ्ट करेगा, ये इधर शिफ्ट करेगा और ये ऑक्सीजन पर जाएगा बॉन्ड, तो रिंग वापस से क्या हो जाएगी, एरोमेटिक हो जाएगी, रिंग वापस से क्या हो जाएगी, एरोमेटिक हो जाएगी, ओ एच बन जाएगा। और यहाँ पर कौन आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा सी एस थ्री, इधर भी जुड़ा हुआ है सी एस थ्री, इधर क्या जुड़ा हुआ है ओ एच, और यहाँ से कौन निकलेगा, यहाँ से निकलेगा एच प्लस, यहाँ से कौन निकला, एच प्लस। ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर, और इस एच प्लस को कौन एक्सेप्ट कर लेगा, ऑक्सीजन एक्सेप्ट कर लेगा, है ना। या फिर ऐसे कर लें कि ये एच प्लस को ऐसे ही छोड़ दें, एक एच प्लस हमने यूज़ किया था ना अभी ऊपर, एक एच प्लस यूज़ किया था, उसके बदले में हमको ये एच प्लस वापस मिल गया, ठीक है। अब माध्यम में एच प्लस तो रहेंगे ही बहुत सारे, एसिडिक माध्यम लिया है तो एच प्लस तो क्या रहेंगे, बहुत सारे रहेंगे, एच प्लस जो रहेंगे वो बहुत सारे रहेंगे। तो ये जो ऑक्सीजन के लोन पेयर हैं एच प्लस को ले लेंगे और क्या बना लेगा, ये कुछ ऐसा बन जाएगा, ये तो रिंग एरोमेटिक हो गई, ठीक है। यहाँ पर क्या है सी, यहाँ पर जुड़ा हुआ है C S three, C S three, और यहाँ पर क्या बन गया ओ एच टू पॉजिटिव। और हम जानते हैं ओ एच टू पॉजिटिव बना, ऑक्सीजन पर लोन पेयर आया तो ये अनस्टेबल हो जाएगा, तो यहाँ से कौन बाहर निकल जाएगा, यहाँ से माइनस एच टू हो जाएगा। यहाँ से कौन बाहर निकल गया, वाटर मॉलिक्यूल जो है वो बाहर निकल गया। तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा कुछ ऐसा C, C S three, C S three, और इस कार्बन पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। जैसे ही कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, दो मॉलिक्यूल लिए थे ना फिनॉल के, तो फिनॉल का दूसरा मॉलिक्यूल बिल्कुल इसी तरह रीअरेंज होकर ऐसा बनेगा और यहाँ पर दूसरा मॉलिक्यूल अटैक कर देगा। यहाँ पर कौन सा अटैक कर देगा, दूसरा मॉलिक्यूल अटैक कर देगा पैरा पोजीशन से। तो इस तरह से ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। इस तरह से इस प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। समझ में आया? एक स्टेप मैंने स्किप किया हुआ है, एक दो स्टेप मैंने यहाँ पर स्किप किया हुआ है। कौन सा, यहाँ पर एच टू ओ बाहर निकलेगा तो यहाँ कार्बन पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव। एच टू ओ बाहर निकलेगा तो कार्बन पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। उस पॉजिटिव चार्ज पर कौन अटैक करेगा, एक फिनॉल रिंग का तो हमने यूज कर लिया, दूसरी बची हुई थी ना, तो दूसरी फिनॉल रिंग इस पॉजिटिव चार्ज पर पैरा पोजीशन से अटैक कर देगी। तो वहां पर हमने कौन कौन से स्टेप स्किप कर दिए, ये वाला, फिर बॉन्ड इधर आएगा, इधर आएगा दूसरी फिनाइल रिंग में, फिर यहाँ पर आएगा, नेगेटिव चार्ज बनेगा, पहले ये रिंग बनेगी और ये नेगेटिव चार्ज अटैक कर देगा इस कार्बन पर, फिर वापस से रिंग एरोमेटिक होगी। तो ये स्टेप हमने स्किप कर दिया क्योंकि अभी हम देख चुके हैं। तो इस तरह से होता है इसका मैकेनिज्म, इस तरह से निर्माण होता है फिनॉल ए का। हालांकि आपको मैकेनिज्म पूछता नहीं है, लेकिन अगर फिर भी just in case if you are curious to know the mechanism then it will be your mechanism. जल्दी से नोट कीजिए, आगे देखते हैं। आज इस यूनिट को खत्म करके ही रहेंगे, फिनॉल को खत्म कर देंगे।
अगली जो संघनन रिएक्शन है वो है थैलिक एनहाइड्राइड के साथ, ठीक है। किसके साथ रिएक्शन है? थैलिक एनहाइड्राइड के साथ। अब है थैलिक एनहाइड्राइड के साथ, थैलिक एनहाइड्राइड के साथ क्या होता है? बिल्कुल just same to same reaction होती है। अभी जो रिएक्शन हुई है बिल्कुल ऐसी ही रिएक्शन होगी थैलिक एनहाइड्राइड के साथ। बस यहाँ पर हमने एसीटोन लिया था और अब हमको क्या लेना है? थैलिक एनहाइड्राइड लेना है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं ये जो रिएक्शन है इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक आपको अगर आपने कभी सुना हो फिनोप्थिलीन के बारे में, इंडिकेटर, एक इंडिकेटर होता है हमारा फिनोप्थिलीन। कौन है? फिनोप्थिलीन। उसका जो फॉर्मेशन है वो इसी प्रोसेस से होता है। थैलिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराते हैं फिनॉल की, तो यहाँ से कौन बनता है? फिनोप्थिलीन बनता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि फिनॉल की H two S O four की उपस्थिति में थैलिक एन, थैलिक एन हाइड्राइड से, हाइड्राइड से अभिक्रिया द्वारा, अभिक्रिया द्वारा कौन बनता है? फिनोप्थेलिन। कौन प्राप्त होता है? फिनोप्थिलीन प्राप्त होता है। और फिनोप्थिलीन क्या है? हमारा एक इंडिकेटर है। याद अगर आपने पढ़ा हो एसिड बेस रिएक्शन, तो एसिड बेस रिएक्शंस में यूज होने वाला एक इंडिकेटर है कौन? फिनोप्थिलीन। कौन है? फिनोप्थिलीन है, ठीक है। तो हमें यहाँ से क्या फॉर्मेशन होगी? फिनोप्थिलीन की फॉर्मेशन होगी। तो क्या रिएक्शन होगी यहाँ पर? बिल्कुल सेम टू सेम रिएक्शन होगी। मैं यहाँ लिख सकती हूँ कि दो तो फिनॉल के मॉलिक्यूल रहेंगे, फिनॉल के मॉलिक्यूल अगेन कितने रहेंगे? दो, साथ में एक रहेगा थैलिक एनहाइड्राइड। क्या होता है थैलिक एनहाइड्राइड दिखा देते हैं। बेंजीन की रिंग है, इससे जुड़ा होता है C double bond O, C double bond O, और ये जुड़े होते हैं दोनों ऑक्सीजन से। ये क्या है? ये है थैलिक एनहाइड्राइड, ठीक है। ये बिल्कुल कीटोन की तरह है, इधर आर ग्रुप लगा लो, इधर भी मान लो ये क्या है, आर ग्रुप है, तो कीटोन जैसा सी डबल बॉन्ड ओ है ना, तो जैसे कीटोन ने सी डबल बॉन्ड ओ हट लगा हुआ था, यहाँ पर किसकी उपस्थिति में होगी? Concentrate H two S O four की उपस्थिति में होगी। तो यहाँ से भी कौन बाहर निकलेगा? एच टू ओ बाहर निकलेगा, यानी ये तो ऑक्सीजन और H plus से क्या मिलेंगे हमको? H two S O four से क्या मिलेंगे? H plus. तो वो मिलकर क्या बना लेंगे? एच टू ओ बाहर निकलेगा। और इस ऑक्सीजन से डबल बॉन्ड से जो ऑक्सीजन जुड़ा था इससे कौन जुड़ जाएंगी? दो फिन, फिनाइल रिंग आकर जुड़ जाएंगी, यानी कि सॉरी दो फिनॉल की रिंग आकर जुड़ जाएंगी। कौन जुड़ जाएंगी? डबल बॉन्ड ओ हट जाएगा और इस डबल बॉन्ड से दो फिनाइल की रिंग आकर जुड़ जाएंगी। तो कुछ इस तरीके का बनेगा।
O H कौन सी पोजीशन पर? पैरा पोजीशन पर। तो यहाँ मैं लिख सकती हूँ सी, यहाँ पर होगा ओ, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ, बाकी का एज it is लिख देंगे। इस कार्बन से डबल बॉन्ड ओ जुड़ा था ना, डबल बॉन्ड ओ हट गया, उसकी जगह कौन आ गई? दो फिनाइल की रिंग। कौन सी पोजीशन से जुड़ी है? पैरा पोजीशन से। बाकी ये किससे जुड़ा होगा? बेंजीन की रिंग से जुड़ा होगा। तो यही क्या है हमारा, यही है फिनोप्थिलीन। क्या है ये हमारा? फिनोप्थिलीन इंडिकेटर है। क्या बन गया हमारा? फिनोप्थिलीन इंडिकेटर, ठीक है। तो इस तरह से ये रिएक्शन होती है और किसका निर्माण होता है? फिनोप्थिलीन का निर्माण होता है। मैकेनिज्म जस्ट अभी दिखाया है पीछे वाला, बिल्कुल सेम टू सेम मैकेनिज्म है। कार्बोनिल ग्रुप पर रिएक्शन होगी, बिल्कुल वैसे ही होगी जैसे अभी हुई थी, ठीक है। लेकिन अगर हम रिएक्शन रिसोर्सिनॉल की कराएँ तो हम देख सकते हैं रिसोर्सिनॉल फिनॉल की जगह अगर यहाँ पर हमने फिनॉल लिया है ना, अगर फिनॉल की जगह क्या ले लें हम? रिसोर्सिनॉल। तो रिसोर्सिनॉल की यहाँ लिख सकते हैं, रिसोर्सिनॉल की थैलिक एन हाइड्राइड के साथ अभिक्रिया द्वारा क्या बनता है? फ्लुओरोसिन। यहाँ पर तो बनी थी फिनोप्थिलीन, जब फिनॉल की रिएक्शन कराई थी थैलिक एनहाइड्राइड के साथ तो कौन बनी है? फिनोप्थिलीन। लेकिन अगर फिनॉल की जगह हम क्या ले लें? रिसोर्सिनॉल ले लें और रिसोर्सिनॉल की रिएक्शन कराएँ तो उसके साथ क्या बनता है? फ्लोरोसिन बनता है। क्या बनता है? फ्लोरोसिन। पहले देख लेते हैं रिसोर्सिनॉल क्या होता है। रिसोर्सिनॉल होता है ये फिनॉल होता है, लेकिन मेटा पोजीशन पर एक और OH ग्रुप जुड़ा होता है। या फिर हम कह सकते हैं one two three one one three dihydric benzene होती है, डाईहाइड्रोक्सी बेंजीन होती है, ठीक है। तो इसके भी कितने मॉलिक्यूल लगेंगे? दो मॉलिक्यूल। ये किसके साथ रिएक्ट करेगा? थैलिक एनहाइड्राइड के साथ। किसके साथ रिएक्ट करेगा? थैलिक एनहाइड्राइड के साथ। Same to same double bond O हट जाएगा और इसकी जगह पर कौन आकर जुड़ जाएँगी? दो रिसोर्सिनॉल की रिंग। लेकिन ये कहाँ से जुड़ेंगी? तो हम कह सकते हैं ये वाला जो OH ग्रुप है, ये वाला जो OH ग्रुप है, कौन सा? ये वाला। मैं इसको ऐसे लिख दूं, थोड़ा सा रिंग को लिटा कर लिखूं, ठीक है। यहाँ पर लगा दूं मैं कौन सा? OH ग्रुप, और एक OH ग्रुप लगा होगा यहाँ पर। तो ये जो OH ग्रुप है इसकी ऑर्थो पोजीशन पर, ये वाले जो OH ग्रुप है इसकी ऑर्थो पोजीशन पर, या ये कह सकते हैं इस वाले OH ग्रुप की पैरा पोजीशन पर, इसकी ऑर्थो पोजीशन पर ये रिंग आकर जुड़ जाएँगी किससे? सी डबल बॉन्ड ओ से। दो रिसोर्सिनॉल की रिंग होंगी तो प्रोडक्ट क्या बनेगा? वही कंसंट्रेट H two S O four की उपस्थिति में। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा? प्रोडक्ट कुछ ऐसा बनेगा।
यहाँ पर तो डबल बॉन्ड ओ था और यहाँ पर कौन जुड़ जाएँगी? बेंजीन की रिंग। पहले बेंजीन रिंग बना लेते हैं, सॉरी फिनॉल की रिंग बना लेते हैं, ठीक है। और इसकी मेटा पोजीशन पर ये किससे जुड़ जाएगा? कार्बन से आकर जुड़ जाएगा। तो इस तरह का प्रोडक्ट बनेगा। क्या बनेगा? इस तरह का प्रोडक्ट बनेगा। इसे बोला जाता है फ्लोरोसिन। क्या बोला जाता है इसको? फ्लोरोसिन बोला जाता है। क्या बन गया ये? फ्लोरोसिन बन गया। और यहाँ से दो एच टू ओ के मॉलिक्यूल बाहर निकलते हैं। किसके? दो एच टू ओ के मॉलिक्यूल बाहर निकलते हैं। तो नोट कीजिए रिएक्शन। और इसके साथ ही हमारे फिनॉल्स की सारी जो रिएक्शंस हैं वो खत्म होती हैं। अब फिनॉल जो है वो कहाँ पर यूज़ होता है? अगर आप यूज़ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। पहला यूज़ तो ये है कि फिनॉल जो है वो रेजिन, प्लास्टिक, बेकेलाइट, साबुन, क्रीम, एस्पिरिन, फिने, फिनेसिटिन और एजोरंजक और पिक्रिक एसिड आदि के निर्माण में उपयोग होता है ना। और ये सारे के सारे रिएक्शन हम कर चुके हैं फिनॉल के रिएक्शन में, ये सब कुछ बना चुके हैं, यानी कि इन सब की फॉर्मेशन होती है फिनॉल के द्वारा। और ये सभी इंपॉर्टेंट यौगिक होते हैं। कैसे यौगिक हैं? इंपॉर्टेंट यौगिक हैं, आपके औद्योगिक महत्व के यौगिक हैं, इनका निर्माण होता है। इसके अलावा बहुत सारी कीटनाशक दवाइयों के निर्माण में इसका उपयोग होता है, बहुत सारी कीटनाशक दवाइयों के निर्माण में इसका यूज होता है, ठीक है। कीटनाशक पदार्थों और दवाइयों के निर्माण में भी यूज होता है। बहुत सारी दवाइयां हैं जिनमें फिनॉल जो रहता है मौजूद रहता है, तो कीटनाशक दवाइयाँ और सॉरी दवाइयों और कीटनाशक पदार्थों में भी फिनॉल का यूज़ होता है, ठीक है। तो इसके ये कुछ यूज़ हैं और इसके साथ ही हमारा फिनॉल खत्म होता है। Thank you.